हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Educated भारत में। आज के वीडियो में हम भारत के संवैधानिक विकास से रिलेटेड टॉप 32 MCQs देखने वाले हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आज का वीडियो क्योंकि ये टॉपिक बहुत ज़्यादा Exam में पूछा जाता है और मैंने वही क्वेश्चंस रखे हैं आज के वीडियो में जो बार बार रिपीट होते हैं Exam में, इसीलिए प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए क्योंकि आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है मेरे चैनल को, इसलिए प्लीज़ चैनल को सपोर्ट कीजिए, वीडियोस को शेयर कीजिए, आपको जो भी वीडियोस अच्छी लगती है उन्हें लाइक भी कीजिए और साथ ही साथ शेयर करते जाइए। अगर आपको इस वीडियो का या किसी और वीडियो का PDF चाहिए है तो वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चंस। फर्स्ट क्वेश्चन है, सिविल सेवा परीक्षा में भर्ती के लिए द्वार भारतीयों के लिए किस एक्ट के तहत खोल दिया गया? तो सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा बी, चार्टर एक्ट 1853 के तहत सिविल सेवा परीक्षा में भर्ती होने का द्वार खोल दिया गया था भारतीयों के लिए। देखिए, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, इसलिए हमको याद रखना है कि कौन सा एक्ट है वो। तो चार्टर एक्ट था 1853 का, जिसके तहत भारतीयों को सिविल सेवा परीक्षा देने का अधिकार मिल गया था। नेक्स्ट, भारत में सांप्रदायिकता का जनक कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, मिंटो को भारत में सांप्रदायिकता का जनक कहा जाता है। भारतीय विधानपालिका प्रथम बार द्विसदनीय बनाई गई, तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, भारतीय परिषद अधिनियम 1892। देखिए, ये क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट हुआ है। भारतीय विधानपालिका प्रथम बार द्विसदनीय बनाई गई, कब बनाई गई? तो भारतीय परिषद अधिनियम 1892 के तहत बनाई गई। नेक्स्ट, निम्न में से किस एक अधिनियम ने भारत में संघीय शासन की व्यवस्था की थी? तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा इसका सी, भारत सरकार अधिनियम 1935 ने भारत में संघीय शासन की व्यवस्था की थी। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी एक भारतीय शासन अधिनियम 1919 की विशेषता नहीं थी? तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा सी, केंद्र में द्वैत शासन। ये भारतीय शासन अधिनियम 1919 की विशेषता नहीं थी। नेक्स्ट, निम्न में से किस अधिनियम के अंतर्गत भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति प्राप्त हुई? तो सही आंसर हो जाएगा बी, भारतीय परिषद अधिनियम 1892 के तहत भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति प्रदान की गई थी। नेक्स्ट, रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया? तो सही आंसर हो जाएगा सी 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट पारित हुआ। इसका वीडियो मैंने बनाया है, अगर आपने नहीं देखा अभी तक तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दे रही हूँ, आप ज़रूर देख लीजिएगा कि रेगुलेटिंग एक्ट 1773 में क्या-क्या हुआ था। चलिए नेक्स्ट, किस अधिनियम की प्रमुख विशेषता प्रांतीय स्वायत्तता थी? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा सी 1935 और ये क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट हुआ है। नेक्स्ट, कौन सा सत्य नहीं है? तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा बी, साइमन कमीशन ने भारत विभाजन, ऐसा कुछ नहीं था साइमन कमीशन में, ठीक है, तो ये सत्य नहीं है। बाकी कैबिनेट मिशन, संविधान सभा का गठन, भारत सरकार अधिनियम 1935, स्वशासन और मार्ले मिंटो सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व, ये तीनों ही सही है, जबकि ये बीच वाला जो बी है वो गलत है। नेक्स्ट, किस अधिनियम में भारत को ब्रिटिश अधिकृत भारत कहा गया? तो सही आंसर हो जाएगा बी, 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट में भारत को ब्रिटिश अधिकृत भारत कहा गया। ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है, इवन पीएससी में भी पूछा गया है, इसलिए और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो आपको इसे अच्छी तरीके से याद रखना है। नेक्स्ट, कंपनी के व्यापारिक अधिकार समाप्त कर केवल राजनीतिक कार्य करने थे, यहाँ किस एक्ट का प्रावधान था? तो सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर सी, 1833 के अधिनियम में कहा गया था कि कंपनी के व्यापारिक अधिकार समाप्त कर केवल राजनीतिक कार्य करने हैं। नेक्स्ट, भारत के प्रथम वायसराय व गवर्नर जनरल कौन बने? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा इसका सी, लॉर्ड केनिंग भारत के प्रथम वायसराय थे। नेक्स्ट, महिलाओं को वोट देने का अधिकार पहली बार किस अधिनियम में दिया गया? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा बार रिपीट हुआ है। इसका सही आंसर हो जाएगा सी, 1919 के अधिनियम में पहली बार महिलाओं को वोट देने का अधिकार प्रदान किया गया। नेक्स्ट, 1935 के अधिनियम के बारे में असत्य कथन है, तो सही आंसर हो जाएगा इसका बी, 1935 में संघीय न्यायालय की स्थापना। ठीक है, 1935 के अधिनियम में जो असत्य कथन है वो है बी। चलिए नेक्स्ट, किस अधिनियम के तहत ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन हेतु पहली बार लिखित संविधान प्रस्तुत किया गया? तो सही आंसर है सी, रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के तहत ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन हेतु पहली बार लिखित संविधान प्रस्तुत किया गया था। नेक्स्ट, किस एक्ट के द्वारा भारत में ईसाई मिशनरियों को प्रवेश करने व धर्म प्रचार करने की अनुमति दी गई? ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है। इसका सही आंसर हो जाएगा डी, चार्टर एक्ट 1813 के द्वारा, 1813 के द्वारा इन्हें ये परमिशन दी गई थी। नेक्स्ट, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ए, लॉर्ड विलियम बेंटिक भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे।
केंद्र में द्वैत शासन किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित किया गया? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कंफ्यूजन भी होता है। यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा सी, भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंतर्गत स्थापित किया गया केंद्र में द्वैत शासन। नेक्स्ट, राष्ट्रपति की अध्यादेश निर्गत करने की शक्ति प्रेरित है। सही आंसर है सी, भारत सरकार अधिनियम 1935 से राष्ट्रपति की अध्यादेश निर्गत करने की शक्ति प्रेरित है। निम्न में से किस एक अधिनियम ने भारत में संघीय शासन की व्यवस्था व्यवस्था दी थी? तो सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा सी, भारत सरकार अधिनियम 1935 ने भारत में संघीय शासन की व्यवस्था दी थी। देखिए 1935 बहुत इंपॉर्टेंट है एक्ट, इसलिए इसके बारे में बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। किस अधिनियम ने भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया? तो सही आंसर हो जाएगा ए, चार्टर एक्ट 1833 ने भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया था। नेक्स्ट, संविधान सभा के चुने हुए स्थायी अध्यक्ष कौन थे? सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा सी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के चुने गए स्थायी अध्यक्ष थे। नेक्स्ट, भारत की संविधान निर्मात्री सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ए, ए राजेंद्र प्रसाद। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। यहाँ पे ये थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है, यहाँ पे ए आ गया है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? राजेंद्र प्रसाद, जो ए ऑप्शन में है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान सभा की स्थापना की गई थी, तो यहाँ पे सही आंसर है बी, 9 दिसंबर 1946 को भारतीय संविधान सभा की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट, भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया, तो इसका सही आंसर हो जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए बहुत बार पूछा जाता है, सही आंसर है ए, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया था। भारत के संविधान की मूल संरचना के सिद्धांत का स्रोत है, तो सही आंसर हो जाएगा बी, न्यायिक व्यवस्था। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। प्रथम संविधान दिवस कब मनाया गया? तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा सी, 26 नवंबर 2015 को प्रथम संविधान दिवस मनाया गया था। ये बी आर अंबेडकर, ये जो 2015 था, इसमें बी आर अंबेडकर जी जो हैं उनकी 125वीं सालगिरह के मौके पर ये मनाया गया है। हमने 26 नवंबर 2015 को प्रथम संविधान दिवस के रूप में मनाया था। नेक्स्ट, प्रांतों में द्वैत शासन के तहत कौन सा विषय प्रांतीय विषयों के तहत सुरक्षित विषय था? तो सही आंसर है ए, राजस्व, बिल्कुल सुरक्षित विषय था प्रांतीय विषयों के तहत।
भारत के संविधान का प्रारूप तैयार करने वाली संविधान सभा के सदस्यों को, सही आंसर है बी, विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा चुना गया। नेक्स्ट, किस एक्ट के माध्यम से गवर्नर जनरल का पदनाम वायसराय कर दिया गया? सही आंसर हो जाएगा बी, एक्ट 1858, 1858 के एक्ट में गवर्नर जनरल का पदनाम वायसराय कर दिया गया। नेक्स्ट, भारत के संविधान के स्रोतों के संदर्भ में निम्नांकित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा डी, अर्ध संघात्मक सरकार, ये स्विट्जरलैंड से नहीं लिया गया है। संघात्मक जो हमने लिया है, देखिए स्विट्जरलैंड से नहीं लिया है, संघात्मक संघ से रिलेटेड हमने ज़्यादातर चीज़ें कनाडा से ली है। और इसके अलावा कानून निर्माण की प्रक्रिया ब्रिटेन से, राजनीति के नीति निर्देशक तत्व आयरलैंड से, और न्यायिक पुनरावलोकन, पुनरावलोकन ये हमने किया है संयुक्त राज्य अमेरिका से। चलिए, तो ये कौन सा अर्ध संघात्मक सरकार हमने स्विट्जरलैंड से नहीं किया है। नेक्स्ट, निम्नांकित में से क्या भारत शासन अधिनियम 1935 की विशेषता नहीं है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा डी, प्रांतों में द्वैत शासन भारतीय शासन अधिनियम 1935 की विशेषता नहीं है। और यहीं पे हमारे 32 क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं दोस्तों। आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर सच में वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए, क्योंकि हमारे चैनल को आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, अब आपसे मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।